Good evening everyone, कैसे हो आप सब? खम्मा घनी सबको। Hansraj, Jasmine, Vikas, Sharmesh, Tarun, Mitesh, fun time अभी तक जीके। कैसे हो आप सब? सही हो? Good evening Ankit, very good evening. Current affairs का सेशन है आज, ठीक है। आज हम बात करेंगे थोड़ा सा rajasthan के बर्ड्स के बारे में, ठीक है। और इन पे क्वेश्चन आना बनता है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम में आज, ठीक है। आज हम बात तो स्टार्ट करते हैं current affairs को, ठीक है। मेरे बारे में सब जानते हैं, ras prelims मेंस को क्रैक करने का एक्सपीरियंस है, इसको यूज कर सकते हैं। कहाँ पे यूज करोगे? हमारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म अनअकैडमी प्लस पे। मेरे बैचेस चल रहे हैं टारगेट RAS, ACF, ठीक है, पेपर 1, पेपर 2, पेपर और एनवायरनमेंट ऑप्शनल, और टारगेट RAS इंग्लिश और हिंदी मीडियम में, ठीक है। और इकोनॉमिक सर्वे का एक छोटा सा बैच मैंने स्टार्ट किया है, वो चल रहा है, उसमें छोटे थोड़े से सेशंस हैं। और ये मेरा referral code है 10% डिस्काउंट के लिए, इसको आप सब यूज कर सकते हैं। tarunalive, याद रखना, अपने फ्रेंड्स को, सिबलिंग्स को, सबको आप रिकमेंड कर सकते हो। रिकमेंड करोगे उसका बेनिफिट ये होगा, एक सेकेंड कि व्हाट हैपेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड देना मुझे, जस्ट अ सेकेंड। स्टूडेंट्स मिसगाइडेड नहीं होंगे हमारे, ठीक है। आजकल बहुत सारे स्टूडेंट्स मिसगाइडेड हैं जो मैं देखती हूँ, तो हमारे स्टूडेंट्स मिसगाइडेड नहीं होंगे। और ये पटवारी का बैच चल रहा है। Hello Saba, hello Kittu, hello Priyanka, ठीक है। और पटवारी के बैच के लिए ज्वाइन कर सकते हो, 6-8 महीने का Subscription ले लो, बेनिफिशियल रहेगा। 6 से 8 महीने का Subscription ले लो, बेनिफिशियल रहेगा। हाँ, पांचवा वीडियो, ये डिस्क्लेमर मैं करना चाह रही थी, फिफ्थ वीडियो मिसिंग है, ठीक है। पांचवें वीडियो जब था उसमें मेरा नेटवर्क इशू चल रहा था, तो वो मैंने नहीं लिया है, ठीक है। पांचवा सेशन नहीं है, फोर्थ के बाद डायरेक्ट आज वाला सेशन ही हो रहा है, सिक्स्थ सेशन ही हो रहा है, ठीक है। तो hello Tithi, hello AK world, good evening everyone, very good evening. अच्छा लग रहा है मुझे, सब टाइम पे आ गए आज तो, ठीक है। सीधा सिक्स्थ वाला है। इन सब की पीडीएफ आपको मैं एक स्पेशल क्लास ले लेती हूँ current affairs, उसमें रिवाइज भी हो जाते हैं और आप लोगों को पीडीएफ भी मिल जाता है, ठीक है। तो current affairs का लेटेस्ट मेरा जो स्पेशल क्लास हो वहां से जाके पीडीएफ डाउनलोड कर लेना। तो पहला क्वेश्चन है, स्टार्ट करते हैं हम लोग। आ, अभी अभी हाल ही में ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो है हमारा, आ, जो कि हमारा स्टेट बर्ड है, राज्य पक्षी है, इसको एक कन्वेंशन हुआ है, convention on migratory species, conference of parties 13, Gandhinagar Gujarat में ये कन्वेंशन हुआ है, ठीक है। तो इसके अंदर ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को शामिल किया गया है। तो कौन से अपेंडिक्स में, कौन से परिशिष्ट में शामिल किया गया है? सेकंड, थर्ड, वन या फोर? इसका क्या आंसर होगा? इसका आंसर दो। अच्छा अजीत आप भी आए हो, हेलो अजीत, सी आंसर दिया है अजीत ने, हंसराज ने, शर्मिष्ठ ने, सबका सी आंसर है। हाँ बताइए अंकित, याद कर लेना। तो कुछ ज्यादा इसमें दिमाग नहीं लगाना हम लोगों को। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड हमारा राज्य पक्षी है, ठीक है, गोडावन जिसको हम बोलते हैं, राज्य पक्षी है, तो इसको हम पहले अपेंडिक्स में ही डालेंगे, ऐसे इसको याद कर लो। हाँ क ठीक है, पहले अपेंडिक्स में ही डालेंगे, ठीक है। तो अपेंडिक्स नंबर वन किसमें डाला गया है? पहले में, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्या आंसर हो जाएगा? C is the right answer. अभी याद कर लो जिस जिसने नॉट एप्लीकेबल लिखा है, अंकित ने और किट्टू ने, ठीक है, इसको याद कर लो। अब इसकी मैं डिटेल्स करा रही हूँ, पूरा डिटेल करा रही हूँ कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड चूंकि राज्य पक्षी है, इसके कंजर्वेशन के लिए स्टेट गवर्नमेंट प्रोग्राम चलाती रहती है, ये ACF के सिलेबस में भी इंक्लूडेड है, तो यहाँ से क्वेश्चन बनता है, एक क्वेश्चन आना जरूर बनता है, तो इसको हम पूरा डिटेल में कर रहे हैं। करना है किसी को डिटेल में, डिटेल में करना चाहते हैं, ठीक है, काम आएगा, काम आएगा, चाहे इंडिया के current affairs की बात हो, वर्ल्ड के current affairs की बात हो या राजस्थान के current affairs की बात हो, ये डायरेक्टली और इनडायरेक्टली तीनों ही current affairs का पार्ट बनता है, ठीक है, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली तीनों current affairs का पार्ट बनता है। तो सबसे पहले क्वेश्चन है, तेरहवीं मीटिंग थी ये, convention on conservation of migratory species. Migratory species मतलब जो प्रवासी प्रजाति हैं, प्रवासी जो पक्षी हैं, ठीक है, प्रवासी प्रजाति हैं, उनके संरक्षण को लेकर, उनके संरक्षण को लेकर कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज हुआ, कौन से नंबर का? थर्टींथ नंबर का। और ये कहां पे हुआ है? गांधीनगर गुजरात में हुआ है, गांधीनगर गुजरात में। ऐसा होते ही ये जो कन्वेंशन है और माइग्रेटरी स्पीशीज का, हम इसके तीन साल के लिए अध्यक्ष बन गए हैं। भारत इसका तीन साल के लिए प्रेसिडेंट बन गया है, ये चीज याद रख लो। क्लियर है सबको? हेलो रोहित, गुड इवनिंग। ठीक है, तो तीन साल के लिए, हाँ डेट यही है, अठारह से इक्कीस के आसपास है, डेट भी करवाऊंगी अभी, ठीक है। तो ये तीन current affairs कवर कर रहा है, ये चीज याद रखना मेरी, ठीक है। इंडिया ने अपने सजेशन दिए थे, क्वेश्चन पूछ लेंगे कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को तो शामिल कर लिया, लेकिन इंडिया ने किस किस के नाम प्रपोज किए थे गोडावन के अलावा कि इन पक्षियों को भी शामिल किया जाए। तो इंडिया ने तीन नाम दिए थे, elephant, Asian elephant, Bengal florican और ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। तो इंडिया ने ये कहा था तीन प्रजाति हमारी शामिल करो इस कन्वेंशन में, क्योंकि इनको बचाने की बहुत ज्यादा जरूरत है, ये खतरे के कगार पर है, वल्नरेबल है, ठीक है। तो एशियाई हाथी, ठीक है, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड और बंगाल फ्लोरिकन। तो क्वेश्चन पूछेंगे इंडिया ने कितनी प्रजातियों को एंटर करने की बात की है इस कन्वेंशन में? तीन को बात की है, कि कितनों को? तीन को बात की है। तो एक तो हाथी, एशियाई हाथी, एक बंगाल फ्लोरिकन और एक हमारे राजस्थान से रिलेटेड है, अपनो Rajasthan, great Indian bustard. Clear है सबको?
सबको क्लियर है? Hello Jakhar boy, good evening, very good evening, ठीक है। और लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दीजिएगा अगर पसंद आ रहा है तो। फिर क्वेश्चन पूछेंगे क्या ये तीनों स्पीशीज शामिल कर ली गई? हाँ भाई, इंडिया के अंदर हो रही है तो हमारी तो सुननी पड़ेगी उनको, तो हमारी तीनों की तीनों तो शामिल करी, उसके साथ साथ दस प्रजाति और शामिल की गई। दस को शामिल किया गया, सात को अपेंडिक्स नंबर वन में डाला है और तीन को अपेंडिक्स नंबर टू में डाला है, ठीक है। ये पॉइंट याद रखोगे। दस न्यू स्पीशीज वर एडेड। पूछ लेंगे क्वेश्चन इंडिया के current affairs में, वर्ल्ड के current affairs में कितनी नई स्पीशीज ऐड की गई, तो टोटल दस की गई हैं। दस में से सात की गई हैं अपेंडिक्स नंबर वन में और अपेंडिक्स नंबर जो टू है उसके अंदर तीन स्पीशीज डाली गई है। अपेंडिक्स मतलब सूची, एक लिस्ट बना दी है उन्होंने। अपेंडिक्स नंबर वन में वो वाली स्पीशीज आएंगी जिनको ज्यादा संरक्षण की जरूरत है, जो बहुत ज्यादा खतरे के निशान पर है, ठीक है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। टू में डालेंगे जिनको पहले से थोड़े कम संरक्षण की जरूरत है, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से। हेलो कमलेश, गुड इवनिंग, ठीक है, ये चीज है। हाँ, अब समझ में आ गया अपेंडिक्स वन अपेंडिक्स टू क्या है हंसराज, ठीक है। वो लिस्ट बना दी, जैसे आईयूसीएन की लिस्ट है ना स्पीशीज की, वल्नरेबल और क्रिटिकली एंडेंजर्ड, एंडेंजर्ड, तो उसी तरीके से वो इसके अंदर रखते हैं। अगर कोई क्रिटिकली एंडेंजर्ड है उसको वन में डाल देंगे, कोई सिंपल वल्नरेबल या एंडेंजर्ड है उसको टू में डाल देंगे, इस तरीके से, ठीक है। हाँ, तो सात स्पीशीज को डाला है। सात स्पीशीज कौन कौन सी है याद करना कुछ भी मुश्किल नहीं है, दो मिनट का काम है। देखो, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड से बहुत सारी स्पीशीज मिलती जुलती है, ठीक है। एक ग्रेट वाली है, एक लिटिल वाली है, छोटी Indian bustard, little little bustard, ठीक है, इंडियन नहीं है, लिटिल बस्टर्ड, ठीक है। दूसरा जो है बस्टर्ड से मिलता जुलता नाम है एल बेट्रोस, ठीक है, बस्टर्ड बेस्ट्रोस। अब सिर्फ इतना याद करो, आगे वाले की जरूरत नहीं है याद करने की, एंटीपोडियन वो तो लिखा होगा ही पेपर में, ठीक है। तो एल बेस्ट्रोन ऐसे याद हो गया। उसके बाद हाथी है, एशियन एलिफेंट, ये तो हमने कर ही लिया। बंगाल फ्लेरिकन हमने कर लिया। तीन तो इसमें वही है जो इंडिया ने प्रपोज की थी, तीन तो वही स्पीशीज है जो इंडिया ने प्रपोज की थी, चार और याद करनी है। चार में क्या करना है, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के साथ लिटिल बस्टर्ड, लिटिल बस्टर्ड के साथ एल्बेट्रोस आ गया, एल्बेट्रोस के साथ अब इसमें और क्या शामिल किया गया, शार्क को शामिल किया गया। शार्क कौन से वाली है, व्हाइट टिप वाली, व्हाइट कलर पहले आता है, दूसरी शार्क बाद में आएंगी। तो अपेंडिक्स नंबर वन में शामिल किया गया है ओशियानिक व्हाइट टिप शार्क को, ओशियानिक व्हाइट टिप शार्क को। क्लियर है सबको? सबको क्लियर है? ठीक है, तो सारे हो गए ना, सारे कवर कर लिए हमने, यस। तो कुछ याद करने में लगा है इसमें, great Indian bustard, little bustard, Asiatic elephant, ठीक है, बंगाल फ्लोरिकन, ये हो गया। बस्टर्ड से दूसरा याद कर लो एल्बेट्रोस, ठीक है, ऐसे करके याद कर लो। और एक शार्क है, कौन सी, व्हाइट टिप वाली शार्क है, क्लियर है सबको? ठीक है, इसमें 10 प्रजाति को शामिल किया गया है। 10 में से 3 भारत ने प्रपोज की थी, हमारी माननी पड़ेगी, तीनों की तीनों वो शामिल है, उसके साथ 4 दूसरी शामिल हैं, 7 अपेंडिक्स नंबर 1 में शामिल हैं। ठीक है, इसमें देखो सबसे सख्त सुरक्षा प्रदान की जाती है। अपेंडिक्स नंबर 1 के अंदर, अपेंडिक्स नंबर 1 के अंदर स्ट्रिक्टेस्ट प्रोटेक्शन दिया जाता है, मतलब बहुत ज्यादा, जैसे कोर एरिया होता है नेशनल पार्क का, उस तरीके से। Hello Nalini, good evening, very good evening. और जगुआर छोड़ दिया मैंने, हाँ एक है जगुआर, तो ऐसे याद कर लो हमारे हाथी का नाम जगुआर है, ठीक है, ऐसे याद कर लो, जगुआर मिस कर दिया मैंने, हाँ सॉरी, ठीक है, एक जो है जगुआर है, ये याद कर लो, याद तो हो गई होंगी, बस ज्यादा रटन, रटना नहीं है, इतने से आपको याद रह जाएगा एग्जाम में, मैं गारंटी दे रही हूं, याद रह जाएगा आपको। ठीक है, उसके बाद अपेंडिक्स नंबर 2 में 3 स्पीशीज हैं, 3 में से 2 तो शार्क ही हैं, 3 में से 2 तो शार्क ही हैं, व्हाइट टिप वाली तो उधर चली गई, यहाँ पे कौन सी है, चाहे कोई भी शार्क हो, तोप शार्क और एक है ये हैमर हेड शार्क, ठीक है, हैमर हेड शार्क और एक है तोप शार्क, ऐसे याद कर लो, और एक है उरियल, उरियल पक्षी जो है वो उड़ेगा ही, ठीक है, तो सेकंड वाले में उरियल है, ठीक है, तो ये क्लियर है सबको। इसके अंदर उन प्रजातियों को शामिल किया जाता है अपेंडिक्स 2 में जिनको बचाने के लिए इंटरनेशनल कोऑपरेशन की जरूरत है, अंतरराष्ट्रीय सहयोग की। उतने खतरे पे नहीं है जितना ग्रेट इंडियन बस्टर्ड था, उससे थोड़ा खतरा कम है, तो इंटरनेशनल कोऑपरेशन करेंगे, कंजर्वेशन एफर्ट करेंगे तो ये प्रजातियां बच जाएंगी। सबको क्लियर है यहां तक? Good evening everyone, please like subscribe share कर देना भाई साथ साथ ही, मुझे बोलना नहीं पड़े, मुझे बोलना नहीं पड़े, बहुत मेहनत से मैंने ये नोट्स बनाए हैं आप लोगों के लिए, ठीक है, क्लियर है सबको? चले आगे मूव ऑन करते हैं, आगे मूव ऑन करते हैं। अब क्वेश्चन आएगा, ये क्वेश्चन बनेगा इंडिया और वर्ल्ड के इवेंट्स में। इवेंट्स देखोगे आरएएस के, एसीएफ के, पटवारी के, मेरे को लग रहा है हर सिलेबस में मिलेगा। Events of India and world, ठीक है, उसके अंदर बनता है। तो ये जो मीटिंग हुई थी इसका थीम क्या है, थीम क्या है? पहले हिंदी में हम जो है भारत में जब भी फॉरेन पॉलिसी की बात करते हैं तो हमारे मोदी जी क्या बोलते हैं, वसुधैव कुटुंबकम, ठीक है, सर्वे सुख भवतु, ऐसा कुछ होता है ना, सर्वे भवन्तु सुखिनः, ऐसा बोलते हैं। तो वही इसका भी थीम है, वही थीम है इसका। प्रवासी प्रजातियां ग्रह को जोड़ती हैं, कौन से ग्रह को जोड़ती है? पृथ्वी ग्रह को जोड़ती हैं और हम उनका हमारे घर में स्वागत करते हैं। ये थीम है, इतना सा थीम है, इतना चुनुक सा थीम है। Good evening Pawanjeet, good evening everyone, ठीक है, प्लीज इसको लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दो ताकि ज्यादा से ज्यादा लर्नर्स जुड़े और उनके current affairs कंप्लीट हो सके, ठीक है। तो migratory species connect the planet and we welcome them home, ये इसका थीम है। भूलोगे तो नहीं थीम, थीम भूलोगे तो नहीं, कोई भी भूल के तो नहीं आएगा, ठीक है। प्रवासी प्रजातियां जो हैं वो ग्रह को जोड़ने का काम करते हैं पृथ्वी को, क्योंकि कोई किसी देश से आ रही है, कोई किसी देश से आ रही है, और हम सब उनका हमारे हमारे घर में स्वागत करते हैं। ये इसका थीम है, हो गया, ठीक है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जब भी कोई इस तरह की बड़ा सा इवेंट होता है, गवर्नमेंट क्या करती है, सबसे पहले टिकट जारी कर देती है। अगर याद हो बीकानेर का मैंने वो पढ़ाया था आपको, मारो राजस्थान, तो उसमें किनके नाम की टिकट जारी की हुई है, मैंने करवाया था अल्लाह जिला बाई जी के नाम पे, मांड गायिका है हमारी, है ना। तो सिमिलरली इसमें भी जो इसका मैस्कोट है, मैस्कोट होता है शुभ, शुभंकर बोलते हैं उसको, हिंदी में क्या बोलते हैं, शुभंकर बोलते हैं। तो वो जो मैस्कोट है उसके नाम से टिकट जारी कर दी, और वो उस मैस्कोट पे क्या है, क्यों क्वेश्चन बनता है इस पे, उस मैस्कोट के ऊपर हमारा जीबी है, जीबी मतलब ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, ठीक है, राजस्थान का पक्षी है, इसीलिए इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है, क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है, क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है, क्लियर है सबको। तो इसका शुभंकर क्या है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ग्रेट इंडियन बस्टर्ड गोटावन की विशेषता वाला टिकट जारी किया है। मैस्कोट का नाम पूछेंगे आपसे, मैस्कोट का नाम है जीबी, क्या नाम है, जीबी, ठीक है, एन्चांटिंग ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, ठीक है। और ये सारी की सारी जितनी भी माइग्रेटरी स्पीशीज हैं उनको सिंबल है, उनको रिप्रेजेंट कर रहा है, उनको रिप्रेजेंट कर रहा है। क्लियर है सबको? थीम में और इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है? थीम क्या है, जो है माइग्रेटरी स्पीशीज ग्रह को जोड़ने का काम करती है, हम उनका स्वागत कर रहे हैं। और मैस्कट पे तो आपको प्राउड होना हो जाना चाहिए, राजस्थान के रहने वाले कोई भी पूछे तो अगर नहीं बताया तो शर्म वाली बात हो जाएगी, हमारा ही राज्य पक्षी है भाई, उसका जो मैस्कट है, मैस्कट मतलब शुभंकर, तो जीबी है, ठीक है, वो जरूरी नहीं है जी आई बी लिखा आएगा, उसको एक शॉर्ट नेम दे दिया गया है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, याद रखोगे, ठीक है। हाँ अजीत ठीक है, कोई बात नहीं, दस मिनट बाद आ जाना, ठीक है। ये है कितने रुपीस का है ये तो देख लेना, रुपीस का मुझे नहीं पता, ये मेरे ख्याल से वैसा मिलेगा एक कमेमोरेशन के लिए, ठीक है, रुपीस वाला आई डोंट थिंक सो ये है, ठीक है। उसके बाद ग्रेट इंडियन बस्टर्ड का स्टेटस पूछेंगे आपसे, कैसा स्टेटस है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, सीई में आएगा, किसमें आएगा, क्रिटिकली एंडेंजर्ड में, क्रिटिकली एंडेंजर्ड में है तभी हमने इसको अपेंडिक्स वन में लिखा है, इसकी पॉपुलेशन बहुत ज्यादा गिर गई है, ठीक है। तो हाईएस्ट प्रोटेक्शन स्टेटस इसको मिला है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर, वो तो पहले से ही है, ठीक है। तो कौन सी कैटेगरी में आएगा स्टेटस पूछेंगे तो क्रिटिकली एंडेंजर्ड में आएगा, किसमें आएगा, क्रिटिकली एंडेंजर्ड में। 28 स्टूडेंट्स लाइव हैं, इसको 50 कर दो, इसको 50 कर दो, लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दो और प्लीज इसको शेयर कर दो, ठीक है। अब क्वेश्चन आएगा लोगो क्या है, लोगो क्या है, तीन क्वेश्चन बनते हैं इस पे सीएमएस के ऊपर, थीम, ठीक है, मैस्कट यानी कि हिंदी में बोले तो शुभांकर, और थीम मतलब विषय, और लोगो, ठीक है, लोगो को तो शायद से लोगो ही बोलते हैं हम लोग हिंदी में, ठीक है। तो इसका लोगो है कोलम, कोलम इसका लोगो है। कोलम क्या है, सदर्न इंडिया की, दक्षिणी राजस्थान की एक कला है, आर्ट है, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछेंगे लोगों के अंदर कितनी प्रवासी प्रजातियां दिखाई गई हैं, तो वो लोगों कुछ इस तरह का बनाया है, भारत में जो तीन प्रवासी प्रजाति आती हैं वो दिखाई गई हैं। तीन प्रवासी प्रजाति कौन कौन सी? कछुए, वेल और एमुर फैल्कन, ठीक है, एमुर फैल्कन ये दिखाई गई हैं, ठीक है। ये हेलो दीपक, आरएएस मेंस के लिए बुक मुझे एज सच तो नहीं पता है, प्रैक्टिस के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करने चाहिए, ठीक है, वो मैं बुक देख के बता दूंगी आपको, हाँ ठीक है, देख के बता दूंगी। तो कौन कौन सी माइग्रेटरी स्पीशीज है? वेल, टर्टल और एमर फैल्कन, ठीक है, फाल्कन फैल्कन जो बोलना चाहो बोल लो, इंग्लिश में हम कैसे भी प्रोनाउंस कर सकते हैं, हमारी मर्जी है। एमर फैल्कन, ठीक है, हम्पबैक वेल और मैरीन टर्टल। पूछ सकते हैं कौन कौन से तीन बर्ड्स हैं जिनको शामिल किया गया है, तीन स्पीशीज हैं, बर्ड्स नहीं बोलेंगे, तीन स्पीशीज हैं जो लोगों में शामिल किए गए हैं। यहां तक क्लियर है सबको? यहां तक क्लियर है सबको? बताओ मुझे, ठीक है। हमने क्या क्या किया है, एक क्विक रिकैप कराती हूँ, दो मिनट का रिवीजन साथ साथ होना चाहिए। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को convention on migratory species, party number thirteen, conference of party number thirteen कहाँ पे हुआ है? गांधीनगर गुजरात में हुआ है, ठीक है। उसके अंदर ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को अपेंडिक्स नंबर वन में शामिल किया गया। इंडिया ने तीन स्पीशीज को शामिल करने की बात कही थी, Asiatic Asiatic elephant, great Indian bustard और बंगाल फ्लोरिकन, तीनों को शामिल कर लिया। तीनों के साथ साथ अपेंडिक्स वन में चार और स्पीशीज को शामिल किया गया, यानी टोटल सात। उसमें कौन कौन से आगे? जगुआर, ठीक है, लिटिल बस्टर्ड, एल्बेट्रॉस और एक और था लास्ट में, कौन सा था? एक और था, मुझे बताओ, एक और था लास्ट में, कौन सा किया था छुटका सा हमने, ठीक है, तो वो वाला देख लेते हैं। अच्छा, ऐसे भूल भी जाओ ना तो उसी टाइम वापस चले जाओ। शार्क थी, व्हाइट टिप वाली शार्क है, ठीक है, व्हाइट टिप वाली शार्क है। उसके बाद अपेंडिक्स नंबर दो में तीन स्पीशीज शामिल किए गए हैं, दो शार्क है, एक तोप शार्क है, एक hammer back hammer head shark है और एक जो है उड़ने वाला से याद कर लो उरियल है। ये क्लियर हो गया। गांधीनगर गुजरात में ये हुआ है, ये इंसिडेंट हमने कर लिया। अब जो है इसमें बात की तीन चीजों की, थीम, लोगो और मैस्कोट। अब जब रिवाइज करो ना तो थीम बस इतना सा दिमाग में आना चाहिए, माइग्रेटरी स्पीशीज प्लेनेट को जोड़ती हैं और हम उसका स्वागत करते हैं, आपका काम हो जाएगा, ठीक है। Migratory species connect the planet and we welcome them home, ठीक है, इनके नाम का स्टैम्प जारी कर दिया। मैस्कोट है जीबी, हमारा ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। उसके बाद लोगों की बात करूं तो कॉलम है जिसमें तीन माइग्रेटरी स्पीशीज दिखाई गई है, कछुआ, वेल, मरीन टर्टल, ठीक है, वेल और एक और उसके अंदर दिखाया गया है। क्लियर है? आई थिंक सबको रिवाइज हो गया होगा। एमर फैल्कन, एमर फैल्कन दिखाया गया है, ठीक है, क्लियर है सबको? हाँ, साइंटिफिक नेम याद कर लो, याद करना है तो याद कर लो। ये देखो, ये है हमारा सीओपी थर्टीन, ये लोगो है, इसको लोगो बोलते हैं। इसमें तीन दिखाए गए हैं, वेल, टर्टल, ठीक है, और तीसरा और वो एमर फैल्कन, ये तीनों चीजें इसमें दिखाई गई हैं, ठीक है।
अच्छा, ये इमेजेस देखने का फायदा क्या होता है, डेट पता चल जाती है ये कब हुआ है। तो ये फरवरी का करंट अफेयर है, 17 से 22 फरवरी यहाँ पे लिखा हुआ है और ये हमारा जीबी दिखाया हुआ है, ठीक है, 17 से 22 फरवरी को, और ये थीम लिखा हुआ है, ठीक है, migratory species connect the planet and together we welcome them home. सबको क्लियर है? आई थिंक सबको क्लियर है, हो गया होगा अभी तक तो, ठीक है। ये देखो COP13 यहाँ पे बहुत क्लियरली दिखेगा आपको, इसको एक बार देख लीजिए, सही है। चलो ठीक है, अब क्वेश्चन आएगा, कई बार जो है इसके बैक एंड पे चले जाते हैं, वो डिटेल में चले जाते हैं, आरएएस और एसीएफ में जा सकते हैं, यूपीएससी लेवल के क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो सीएमएस का दूसरा नाम क्या है, convention on migratory species, Bonn convention इसको बोलते हैं। बोन कन्वेंशन क्यों बोलते हैं, सबसे पहले ये जो स्टार्ट हुआ था बोन जर्मनी के अंदर स्टार्ट साइन किया गया था, ठीक है। कहाँ पे हुआ था, बोन जर्मनी के अंदर। कहाँ पे बॉर्न हुआ है ये, बोन में ही बॉर्न हुआ है, जर्मनी के अंदर, ठीक है। इंटरनेशनल ट्रीटी है, किसके अंडर कंडक्ट की जाती है ये पूछा जाएगा, UNEP, United Nation Environment Programme, obviously environment वाले के अंदर ही होगी। किसके अंदर होगी, यूनाइटेड नेशंस एनवायरमेंट प्रोग्राम के अंदर, ठीक है। अच्छा, कंजर्वेशन होता है इसमें वाइल्ड लाइफ का, ठीक है, and habitats on global scale, सिर्फ बर्ड्स का नहीं है, माइग्रेटरी स्पीशीज चाहे कोई भी हो, ठीक है, नॉट ओनली बर्ड्स, अगर कोई रेप्टाइल्स है, दूसरी वाइल्ड लाइफ है, वो सब भी इनमें इंक्लूड होगा, ठीक है। बोन में साइन किया गया, कब किया गया, 1979 में, तो नो, नो आ रहा है ना पीछे बोन, ठीक है, तो उससे याद कर लो 9 ही नंबर आएगा लास्ट में, 79 में, ठीक है। और उसके बाद इंप्लीमेंट कब हुआ ये, एंटर्ड इनटू फोर्स, जब सारे देशों ने मानना शुरू कर दिया तो वो 4 साल बाद 1983 में हुआ, 1983 में हुआ। क्लियर है सबको यहाँ तक? रिस्पॉन्स नहीं आ रहा ज्यादा। Hello Vikas Dev, good evening, good evening everyone, ठीक है, सही है, चल रहा है ना सबका सही, ठीक है। अच्छा, कंजर्वेशन क्या पर्पस क्या है इस सीएम का, सीएमएस का पर्पस कुछ नहीं है, सारी स्पीशीज को बढ़ाना, चाहे कोई लैंड स्पीशीज हो, चाहे मेरीन स्पीशीज हो, कोई थल पे रहने वाले पक्षी हो, स्पीशीज प्रजाति हो, जल में रहने वाले हो या उड़ने वाले हो, एवियन स्पीशीज, तो तीनों को कंजर्व करना चाहते हैं, टेरेस्ट्रियल हो, मरीन हो या फिर एवियन हो, पर कौन सी होनी चाहिए, माइग्रेटरी स्पीशीज, जो एक देश से दूसरे देश पर जा रही हो, एक जगह से दूसरी जगह पर जा रही हो, वो वाली, ठीक है। और ये पूरे वर्ल्ड में अकेली ऐसी ग्लोबल और UN based, United Nation based inter government treaty है जो सिर्फ और सिर्फ माइग्रेटरी स्पीशीज के लिए बनाई गई है, conservation and management of migratory species. तो क्वेश्चन आ जाएगा इसमें माइग्रेटरी स्पीशीज में क्या सिर्फ पक्षी ही है, क्या सिर्फ एवियन स्पीशीज है? नहीं, स्थलीय, जलीय और पक्षी, एवियन, तीनों प्रवासी प्रजाति जो है वो इसके अंदर आएंगी। Hello Ajay, good evening. Ajay, हो गया आपका Subscription? आई थिंक ले लिया आपने कल शायद से।
ठीक है। अब पूछेंगे इंडिया पे आ जाओ, इंडिया का पूछ सकते हैं, भारत कब बना इसका साइनेटरी? भारत बना है 1983 के अंदर। भारत कब बना है इसका साइनेटरी? गुड इवनिंग उमेश, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, उम्मीद करती हूँ आप भी सही होंगे। 1983 के अंदर, ठीक है। अब इंडिया होस्ट है तो इंडिया को इसकी अध्यक्षता मिल गई है अगले तीन साल के लिए। तो ये जो कन्वेंशन है माइग्रेटरी स्पीशीज का, इसके हम अगले तीन साल के लिए प्रेसिडेंट बन गए हैं। हम इसके तीन साल के लिए क्या बन गए हैं? प्रेसिडेंट बन गए हैं भाई, ठीक है। अच्छा, इंडियन सब कॉन्टिनेंट ये इतना जरूरी नहीं है, मुझे नहीं लगता ज्यादा इतना डिटेल में जाएंगे, बस हल्का सा देख लो इसको, इसको यहाँ तक तो डिटेल में करना है, यहाँ तक तो कुछ भी क्वेश्चन पूछ के बना के पूछ लेंगे आपसे, यहाँ तक इतना नहीं है। भारतीय उपमहाद्वीप इंडियन सब कॉन्टिनेंट किसका पार्ट है? Central Asian flyway. Central Asian flyway का मतलब है माइग्रेटरी स्पीशीज एशिया से, सेंट्रल एशिया से जो भारत में इंडियन ओशियन में आते हैं, आर्कटिक ओशियन में आते हैं, जिनका रास्ता सेंट्रल एशिया से होके गुजरता है, तो इंडियन ओशियन उसका एक पार्ट है। इंडियन ओशियन जो है वो उसका एक पार्ट है, ठीक है। हाँ, 83 में वर्ल्ड कप भी जीता था, बिल्कुल सही कह रहे हो, बिल्कुल सही कह रहे हो, याद कर लो, शाबाश, गुड, ठीक है। तो भारतीय उपमहाद्वीप प्रमुख पक्षी फ्लाईवे का हिस्सा है, मध्य एशियाई फ्लाईवे आर्कटिक और इंडियन महासागर को कवर करता है, आर्कटिक ओशियन को और इंडियन महासागर को कवर करता है, ठीक है। और ये देख लो, इसमें 182 माइग्रेटरी वाटर बर्ड स्पीशीज हैं, जिनकी संख्या कितनी है? 279। अब क्योंकि ये आर्कटिक ओशियन और इंडियन ओशन को कवर कर रहे हैं, तो ये बात यहाँ पे कर रहे हैं वाटर बर्ड स्पीशीज की, ठीक है। तो उनकी एक सौ बयासी प्रजाति में से उनकी पॉपुलेशन कितनी है? सिर्फ दो सौ उन्यासी पॉपुलेशन उनकी बची है, तो उनको प्रोटेक्ट करने की बात कर रहे हैं। और उसमें से 29 जो है ग्लोबली थ्रेटेंड है, खतरे के निशान पर है, ठीक है। प्रजातियां जो है खतरे के अंदर है। क्लियर है? इतना detail I don't think so कि वो लोग पूछेंगे। ये मैप देख लो एक बार, सेंट्रल एशियन हाईवे कौन सा है, ये वाला बनेगा। आर्कटिक ओशियन से पक्षी जो है ये सेंट्रल एशिया क्रॉस करके इंडियन ओशियन में आते हैं, तो इनकी बात कर रहे हैं। तो ये सेंट्रल एशियन फ्लाईवे है जिसका इंडियन सब कॉन्टिनेंट एक पार्ट है, जिसका इंडियन सब कॉन्टिनेंट एक पार्ट है। मैप से देखने से थोड़ा ज्यादा समझ में आएगा, यहां से यूं, ठीक है। अच्छा, इंडिया में कौन-कौन सी प्रवासी प्रजाति हैं, ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये सारी है, तीन चार तो हमने पढ़ ली। एमर फाल्कन आएगा, हिम तेंदुआ आएगा, यहाँ पे देख लो इंग्लिश में ज्यादा देखी जाती है, स्नो लेपर्ड, ठीक है, हिम तेंदुआ, amur falcon, bar headed geese आएगा, क्रेन आएगी, ब्लैक नेक्ड क्रेन आएगी इसमें, मरीन टर्टल हमने अभी अभी किया है, एमर फाल्कन भी हमने पढ़ा है अभी अभी, ठीक है। और ड्यूगोंग याद रखना, ड्यूगोंग बहुत इंपॉर्टेंट है, यूपीएससी तो बहुत पूछता है ड्यूगोंग शुगोंग। और हम्प बैक्ड वेल्स हैं इसमें, हम्प बैक्ड वेल्स हैं, ठीक है।
सीएमएस का, सीएमएस का इंडिया ने कौन-कौन से जो कन्वेंशन है स्पेशली उनको साइन किया हुआ है, ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो साइबेरियन क्रेन वाला साइन किया हमने 98 में, ठीक है, मरीन टर्टल वाला 2007 में, ड्यूगोंग वाला और रैप्टर वाला। तो ईयर नाम नहीं हो लेकिन इन स्पीशीज के नाम याद कर लो, ठीक है, सिर्फ स्पीशीज के नाम बोल रही हूं मैं, Siberian crane, marine turtle, dugong और रैप्टर, ठीक है। टर्टल रैप्टर, टर्टल जो है रैप्टर रैप्टर कर रहा है, ऐसे याद कर लो। टर्टल रैप्टर हो गया, साइबेरियन क्रेन हो गया और डुगोंग हो गया, ठीक है, सबको हो गया ये। तो ये मेन था पूरा ऑल इन ऑल सीएमएस का। अब यहां से कोई भी क्वेश्चन आ जाए मुझे नहीं लग रहा गलत करके आओगे, अब तो नहीं गलत करके आओगे, रिवाइज कर लेना इसको, हो गया ये, ठीक है। ये आर्कटिक महासागर से हिंद महासागर में आते हैं, सेंट्रल एशिया क्रॉस करके। हिंदी मीडियम वालों के लिए मैप लिया था मैंने, ठीक है, ऐसे हमको करना है। दिल्ली जाकर तो नहीं किया है, ठीक है, लेकिन मुझे थोड़ा सा पता है यूपीएससी का, मेरे फ्रेंड्स करते हैं तो मुझे पता है, आइडिया है मुझे। क्लियर है सबको? थक तो नहीं गए इतने बर्ड्स, इतनी माइग्रेटरी स्पीशीज करके? मुझे लगा एक साथ ही करा देती हूँ। अच्छा, ये जो अब ये इंसिडेंट याद करना हो, ये हुआ कब है? ये हुआ है 17 से एक सेकेंड 22 फरवरी को, ठीक है, 2020 को। इसको याद कैसे करो, 2 फरवरी को वर्ल्ड वेटलैंड डे आता है, ठीक है, और ये इसमें से कुछ वाटर माइग्रेटरी स्पीशीज भी है, तो फरवरी के महीने में ही हुआ है, ऐसे याद कर लो। सेकेंड फरवरी को वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाते हैं और ये 17 से 22 फरवरी, डबल टू फरवरी को एंड हो रहा है, ऐसे याद कर लो, डबल टू फरवरी को एंड हो रहा है, तो आखिरी वाली याद रहेगी, शुरू वाली याद आई जाएगी। 5 दिन तक ये चला है, ठीक है, 5 दिन तक ये चला है। क्लियर है सबको? चले शाबाश, गुड, ठीक है। एक और कर लेते हैं बर्ड, एक और कर लेते हैं, क्योंकि ये हमारे अपनी सांभर लेक में मिला है, रेयर स्पीशीज है, रेयर स्पीशीज है, नहीं होती थी कभी, लेकिन अभी मिली है, जिसका नाम है रेयर, और इसकी नेक का कलर कौन सा है? रेड कलर है, rare red necked, red necked phalaropes, phalaropes इनका नाम है, ठीक है, फेलेरोप्स। देखना चाहते हो, देखना चाहते हो, ऐसी है, रेड कलर की गर्दन, ये सारे ध्यान से देख लो, वाटर बर्ड है, वाटर बर्ड है, फेलेरोप्स, ठीक है। मितेश आप तो प्लस पे हो ना शायद से, है ना? मेरे कोर्सेज देख लो, इंग्लिश के 3 कोर्सेज पड़े हुए हैं, क्यों नहीं देख रहे हो वो? हाँ मेरे कोर्सेज देखो जीके वाले, डेली रिकॉर्डिंग सुनना शुरू कर दो, एक एक दो दो रिकॉर्डिंग हो जाएगी तैयार।
हो जाएगी तैयार, ठीक है, हो जाएगी, हाँ सही है, क्लियर है सबको। चलो आगे मूव ऑन करते हैं। तो रेयर रेड नेक्ड फेलेरोप्स मिला कहाँ है? हमारे सांभर लेक में। सांभर लेक वेटलैंड है, रेमसर साइट है, वहां पे मिला है, ठीक है। Rare species of wetland birds, ठीक है। इसने अपना नया घर बनाया है, ब्रीडिंग हैबिटेट बनाया है, नया ब्रीड करने का हैबिटेट बनाया किसको? इंडिया के सबसे बड़े inland saline wetland Sambhar lake को, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। सांभर में कौन आ गया? रोप्स आ गई है बहुत सारी, ऐसे ऐसे याद कर लो, रेड कलर की रस्सी आ गई है सांभर लेक क्रॉस करने के लिए, रोप्स आ गई है। तो कभी भूलोगे नहीं कि सांभर लेक में कौन सा था कि कोस में कौन सा था, अभी क्योंकि एक दो बर्ड और करवाने वाली हूँ, ठीक है। फैले रोप्स कहां पर मिला है? सांभर लेक में, याद कर लोगे, बस इतना ही याद करना है, इतना ही याद करना है। रेयर रेड नेक्ड फेलेरोप्स कहाँ मिला है? सांभर लेक में मिला है। फिर क्वेश्चन पूछ लेंगे नॉर्मली कहाँ मिलता है, नॉर्मली कहाँ पे ब्रीड करता है? नॉर्मली करता है आर्कटिक रीजन, नॉर्थ अमेरिका में या यूरेशिया में। तो देखो कहाँ से अब ये कहाँ आ गया, नॉर्थ अमेरिका में या फिर यूरोप और एशिया में, इस रीजन में करता है, इस रीजन में करता है। और अब जाके इसने ब्रीडिंग साइट किसको बनाया है? हमारे राजस्थान को, हमारे राजस्थान को बनाया। नॉर्मली ब्रीड करता है यहाँ पर फेलेरोप्स ये, ठीक है। और अब इसने ब्रीडिंग साइट यहाँ पर बनाया, तो एक अच्छी बात है, आन बान शान की बात है हमारे लिए, है ना भाई, है ना। खुश हो जाओ, खुश हो जाओ, ठीक है। नॉर्मली करता है टुंड्रा पूल पे, मतलब जहां पे टेम्परेचर बहुत कम होता है वहां पे नॉर्मली ब्रीड करता था ये, ठीक है। अच्छा, और जब भी ये माइग्रेशन कर रहे होते हैं, एक स्थान से दूसरी जगह तक जा रहे होते हैं, तब ये हमारे यहाँ पे राजस्थान में जो छोटा सा तालाब हो जिसकी गहराई बहुत ज्यादा ना हो, वहां पर रुका करते थे। हर बार इनका ये होता था कि वहां पर रुका करते थे। इस दफा इन्होंने पहली बार उसको अपना ब्रीडिंग साइट बना लिया और सांभर झील में हमें मिले हैं। प्रजनन की जो प्रक्रिया है वो ये यहाँ पर करने वाले हैं। क्लियर है सबको? सबको क्लियर है? एक थम्स अप तो दे दो, बनता है, एक थम्स अप तो दो, बनता है, ठीक है। मितेश मुझसे फोन पे बात कर लेना आप, ठीक है, बनता है। दो और करने लगे अभी हम। अब बहुत प्यारे प्यारे पक्षी मिल रहे हैं हमारे यहाँ पर, बटरफ्लाई मिल रही है, ठीक है। रेयर, ये भी रेयर है। रोप्स कहाँ मिल रही थी? सांभर लेक में, रस्सी के थ्रू हम पार कर रहे हैं, ऐसा याद कर लो, रोप के थ्रू, तो कभी भूलोगे नहीं। Rare lilac silver line butterfly. अगर राजस्थान का इतिहास पूछूं तो राजस्थान की सिल्वर लाइन किसको बोलोगे? चांदी की रेखा, कौन से राजपूतों का नाम लेने वाले हो? कौन से राजपूतों का नाम लेने वाले हो मुझे ये बताओ। सिल्वर लाइन किसका नाम लोगे? किसका नाम लोगे? कौन से राजपूत राजा का नाम आएगा दिमाग में, बताओ। वेट कर रही हूं आपके आंसर का, बताइए।
लाखा का <laughs> अच्छा वो ठीक है, हाँ चलो ठीक है। लाखा भी कौन है वो, कहाँ के, कौन से एरिया के हैं? सही है, सही है, गुड गुड गुड, हाँ सही है, काम चल जाएगा इससे, इस ट्रिक से भी काम चल जाएगा। उनके टाइम पीरियड में चांदी की खनन शुरू हो गई। वो मेवाड़ के महाराणा है ना, मेवाड़ के है ना, तो ये मिली कहाँ पे है? Silver line butterfly Kumbhalgarh sanctuary में मिली है, याद हो जाएगा। कहाँ मिली है? स्पॉटेड इन राजस्थान, कहाँ पे? कुंभलगढ़ सेंचुरी में, दक्षिणी राजस्थान में। क्वेश्चन आ जाएगा डायरेक्ट, सिल्वर लाइन बटरफ्लाई मिली है, कहाँ मिली है? और ये ACF के लिए तो बहुत ज्यादा यूजफुल है एनवायरमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से। मेवाड़ के, शाबाश शाबाश, चलो आपको याद हो रही है चीजें, अच्छा लग रहा है मुझे सुन के। रेयर लैक, ठीक है, लिलक सिल्वर लाइन बटरफ्लाई, दुर्लभ लिलक सिल्वर लाइन तितली दक्षिणी राजस्थान कुंभलगढ़ सेंचुरी में मिली है, ठीक है। पिछली बार कब देखी गई थी? 1880 में। 1880 मतलब 1900 भी नहीं, 2000 भी नहीं, 1880 के अंदर, ठीक है। और बेंगलुरु में सिर्फ एक नंबर देखा गया था इस तितली का, सिर्फ एक तितली मिली थी हमें बेंगलुरु में लास्ट टाइम, और उसके बाद अब हमारे यहाँ पे आ गई है, हमारे यहाँ पे आ गई है। क्लियर है सबको? Hello Manish, good evening. Clear है सबको? ठीक है, लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दो इसको, ठीक है, सही है। ये है देखो, ये वाली है सिल्वर लाइन, या ये वाली कोई भी मान लो, क्योंकि दो बर्ड्स पढ़ने वाले हैं, दोनों ही दिखाए हुए हैं न्यूज़पेपर में, ठीक है, ये है। अच्छा, अब डेजर्ट की भी बात कर लेते हैं। ये राजस्थान में हमने साउथ की बात कर ली, सांभर लेक की बात कर ली, जैसलमेर को नहीं छोड़ते, डेजर्ट को, राजस्थान डेजर्ट की बात ना करें, अधूरा है उसके बिना, है ना भाई। तो डेजर्ट ग्रिजल्ड स्किपर भी एक नया वर्ड मिला है, ठीक है। डेजर्ट ग्रिपल्ड, डेजर्ट मरुस्थल में तो सब ग्रिप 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 करते हैं, और स्किपर स्किप हो जाते हैं, स्किप करके ही जाना पड़ता है, रेत है वहां पे, ऐसे याद करो। डेजर्ट ग्रिपल्ड स्किपर, ठीक है, स्किप करके जाना पड़ेगा, देख देख के कदम रखने पड़ेंगे। तो ये कहाँ पे मिला है? जैसलमेर के अंदर। कहाँ मिला है भाई ये? जैसलमेर में, थार डेजर्ट में। सड़सठ सालों के बाद, सड़सठ सालों के बाद ये स्पीशीज थार डेजर्ट में देखी गई है। कहां पर? सबसे जो पश्चिमी जिला है वहां पर, डेजर्ट, ऐसे याद करो, ठीक है, ताकि जैसलमेर, जोधपुर, बीकानेर में कंफ्यूजन नहीं हो। सबसे पश्चिमी वाले में जैसलमेर में, जैसलमेर में कौन से इलाके में? अमर सागर इलाके में, अमर सागर इलाके में, ठीक है। यहां पर hello future SDM, good evening. हाँ आज कंटेंट कर लो, क्वेश्चन का नेक्स्ट क्लास में डाल देंगे, है ना, कंटेंट कर लेते हैं आज, नेक्स्ट क्लास में क्वेश्चन डाल देंगे, क्या हो गया, कभी कभी तो पढ़ना भी चाहिए, ठीक है। और लास्ट टाइम इसको देखा गया था, जो सिल्वर लाइन बटरफ्लाई है उसको तो 1880 में देखा गया था, इसको उन्नीस सौ उनचास में दीसा गुजरात के अंदर देखा गया था। तो ये तो मुझे नहीं लग रहा लास्ट टाइम कब देखा गया, ये क्वेश्चन नहीं पूछेंगे, क्वेश्चन आएगा तो यही आएगा कि ये कहाँ पे मिली है राजस्थान में, ऐसे ही देंगे recently a species was found in Rajasthan, तो कहाँ पे मिली है, चार ऑप्शन दे देंगे, कुंभलगढ़ सेंचुरी में मिली है, सांभर लेक में मिली है, केवलादेव नेशनल पार्क में मिली है या अमर सागर एरिया ऑफ जैसलमेर में मिली है। तो ऐसे चार ऑप्शन बना के देंगे, ठीक है। तो ऐसे आप लोग कर सकते हैं, ठीक है, ऐसे आप लोग कर सकते हैं। हाँ हाँ, ACF के लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है, एनवायरनमेंट के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है, फॉरेस्ट के लिए तो नई स्पीशीज जो मिली है हमें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ACF के लिए तो आज वाली क्लास बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहां तक क्लियर है सबको, ठीक है। क्या क्या पढ़ लिया हमने? जीआईबी पढ़ लिया, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, इसके साथ मैंने पूरा convention on migratory species bone वाला जितने बनते थे इंडिया और वर्ल्ड के current affairs, theme, logo, mascot, फलां धिमका सब करवा दिया मैंने आपको, ठीक है। दूसरा सिल्वर लाइन बटरफ्लाई कहाँ मिली है? कुंभलगढ़ में। सिल्वर लाइन राजस्थान की चांदी, महाराणा लाखा से भी याद करोगे तब भी काम चल जाएगा आप लोगों का। और तीसरा जो है डेजर्ट ग्रिपल्ड स्किपर, ये कहाँ मिली है? अमर सागर एरिया ऑफ जैसलमेर के अंदर, ठीक है। डन है सबको। Hello Ashok, good evening, late हो गए हो काफी। हेलो अंशु, गुड इवनिंग, सही है, ठीक है भाई। लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दो। एक मिनट दो मुझे, मैं अभी आ रही हूँ, जस्ट अ सेकेंड। हाँ, जावर की खान, लालजी चौहान सही बोल रहे हो। सेशन पसंद आ रहा है? हाँ, जा सकते हो, जा सकते हो। अच्छा सुनील, एग्रीकल्चर सब्जेक्ट है आपका, डेली क्लास होती है साढ़े सात बजे, ठीक है। एक दिन current affairs कराती हूँ, अगले दिन हिस्ट्री के एमसीक्यूज कराती हूँ, राजस्थान हिस्ट्री के। कल मेवाड़ के करेंगे, ठीक है, कल मेवाड़ के करेंगे। हाँ, लालजी बाय बोल रहे हैं, बाय बाय, टेक केयर, ठीक है, टेक केयर। डीआरडीओ का मुझे नहीं पता भाई, सिलेबस देख लो, अगर current affairs हैं, current affairs हैं तो सिलेबस देख लो। मैं कहाँ गई हूँ? मैं अभी खड़ी हूँ, यहीं पे ही हूँ। <laughs> तो एक सेकंड के लिए गए थे, ठीक है, एक सेकंड के लिए। प्लीज लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दो अगर आपको पसंद आ रहा है तो, ठीक है। सिर्फ टेस्ट सीरीज के लिए, टेस्ट सीरीज तो अभी स्टार्ट होगी ACF की अनअकैडमी पे, आप वहाँ पे सिंगल Subscription है, एक Subscription लो उसमें सब मिल जाएगा, test series, theory, special class तो खैर वो वैसे भी फ्री होती है, सब मिल जाएगा, ठीक है। अकेले उसका वो है। हाँ जी हाँ, इसी टाइम होती है साढ़े सात बजे, संडे को छोड़ के, संडे को नहीं लेती हूँ, ठीक है, मंडे टू सैटरडे, ठीक है। कर दिया लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दो सभी। भडला सोलर पार्क सबने सुना होगा। अब मैंने एक करवाया था राजस्थान का दूसरा सबसे बड़ा सोलर पार्क कहाँ खोला गया है बताओ मुझे फटाफट। current affairs पिछले चार सेशंस में करवाया है, पिछले चार सेशंस में करवाया है। Hitesh good evening, good evening.
ये वाला टेस्ट तो ऐसे ही चलता है, और जो अनअकैडमी प्लस पे टेस्ट सीरीज चलती है उसके लिए प्लस Subscription लेना होता है। अभी जिस दिन शुरू हो देख लेना आप, ठीक है, टेस्ट सीरीज जितनी शुरू हो। हाँ हाँ, शाबाश, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। विकास जोधपुर नहीं है, बीकानेर में नोखा के अंदर। वेरी गुड, बीकानेर में नोखा के अंदर। अगर याद हो तो उसकी कैपेसिटी भी करवाई थी मैंने, कितनी कैपेसिटी का है, है ना, ये भी करवाया था। हाँ, आरएएस का Subscription Unacademy लर्निंग ऐप से भी कर सकते हो, गूगल क्रोम ब्राउजर पे जाके अनअकैडमी डॉट कॉम से भी कर सकते हो, ठीक है। लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है डायरेक्ट, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, मेरा referral code भी लिखा हुआ है tarunalive 10% डिस्काउंट के लिए, ठीक है। वहां पे जाके, वहां पे जाके आप लोग Subscription कर सकते हैं, ठीक है। मैं बता भी दूंगी लास्ट में प्रोसेस, ठीक है, लास्ट में बता भी दूंगी। आर एच मोटिवेशनल पूछ रहे, इस क्लास की पीडीएफ एक current affairs की स्पेशल क्लास रख दूंगी इस महीने, ठीक है। वहां पे ये current affairs आप लोगों के रिवाइज भी हो जाएंगे, और आपको रिवाइज नहीं करने हो तो आना और वहां से पीडीएफ उठाना और चले जाना, ऐसा भी कर सकते हो, ठीक है, ऐसा भी कर सकते हो, ठीक है, बता दिया मैंने आर एच मोटिवेशनल, ठीक है सबा। वहां पे आपको सीधा दिखाएगा गेट RPSC Subscription, एक महीना, तीन महीना, छह महीना, एक साल या फिर दो साल। तो एक साल का ले लो अगर आरएएस की तैयारी कर रहे हो, एक साल का या दो साल का, मैं वैसे मैं बोलती हूँ सबको, ठीक है। भड़ला सोलर पार्क, ठीक है, पहले क्या था, मतलब कि इंडिया का सबसे बड़ा सोलर पार्क या वर्ल्ड का। अब हमारे लिए ज्यादा बड़े नाम की बात क्या हो गई कि ये विश्व का सबसे बड़ा सोलर पार्क बन गया है, वर्ल्ड का लार्जेस्ट सोलर पार्क। कहाँ पे लोकेटेड है? जोधपुर के अंदर लोकेटेड है। तो इसकी डिटेल पूछी जा सकती है। राजस्थान में कोई भी चीज हो रही हो जो इंडिया की पहली हो या वर्ल्ड की पहली हो, वो अपने आप महत्वपूर्ण हो जाती है, है ना भाई, वो अपने आप इंपॉर्टेंट हो ही जाएगी, नेचुरल सी बात है। तो दुनिया का सबसे बड़ा सोलर पार्क बन गया है जोधपुर राजस्थान में। इससे पहले दुनिया का सबसे बड़ा सोलर पार्क कौन सा था? कर्नाटका में था। इससे पहले जो था ये मुझे नहीं पता होता, मैं इन चक्रों में पढ़ती नहीं हूँ कौन सा पेपर कब होगा, नोटिफिकेशन आए तो भर भर के वीडियोस डाल दो, मैं नहीं पढ़ती हूँ इन चीज़ों में, ठीक है, मुझे नहीं पता होता। मैं टेलीग्राम पे हूँ, RAS mains Unacademy, 30 live learners हैं हमारे, तो 30 लाइक सब्सक्राइब शेयर भी बनता है, 31 हो गए हैं खैर लाइक सब्सक्राइब शेयर तो, हाँ ठीक है। हाँ <laughs> पहली बार अनअकैडमी की क्लास पसंद आई है, अरे सारी अच्छी होती है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। साढ़े सात बजे दीपक, साढ़े सात बजे क्लास शुरू होती है, ठीक है। तो दुनिया का सबसे बड़ा भड़ला से पहले कौन सा था? वो भी हमारा ही था, दक्षिणी इंडिया का, कर्नाटका का, पवागड़ा, क्या नाम था उसका? पावगड़ा, पावगड़ा बोलते हैं भाई, पवागड़ा नहीं पावगड़ा, ठीक है। और उसकी कैपेसिटी थी 2050, तो मतलब कितनी कैपेसिटी थी ऐसे नहीं याद होगा, 2050, 2050 ऐसे याद करो। अब हमारे वाले की कितनी हो गई है, हम थोड़ा सा आगे निकल गए हैं, 2245, ठीक है। 20 में 2 ऐड कर दो, 22, 22 टू जा कितना होता है 44, तो ये कितना है 2245।
2245 मेगावाट। अब जो है नोखा वाले की भी कैपेसिटी देख लेना, इसकी भी कैपेसिटी देख लेना, एक क्वेश्चन बनता है यहाँ से, पूछा जा सकता है क्योंकि राजस्थान में सोलर पावर पोटेंशियल बहुत ज्यादा है और एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है उसका। ठीक है, क्लियर है सबको? क्लियर है सबको? हाँ, hello Himanshi, good evening, good evening, कैसे हो आप सब? थर्टी लाइव लर्नर्स हो गए हैं। हाँ, टाइम पे आ जाना। इसको फिफ्टी कब करा रहे हो? मैं इतने दिन से वेट कर रही हूँ, इसको फिफ्टी करा दो। जिस दिन फिफ्टी कराओगे उससे अगले दिन एक्स्ट्रा पढ़ाऊंगी, एक्स्ट्रा क्लास लूंगी उस दिन। ठीक है, चलो वेट कर रही हूँ मैं आप लोगों के लिए एक्स्ट्रा क्लास लूँ, बनता ही नहीं है लेकिन पता नहीं कब बनाओगे। भड़ला सोलर पार्क वर्ल्ड का सबसे बड़ा सोलर पार्क, जोधपुर राजस्थान में। क्वेश्चन आ जाएगा, कहाँ गया क्वेश्चन आ जाएगा, ये किस किस के बीच में ज्वाइंट एफर्ट है, किस किस ने मिलके, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन मिलके इसको चला रहे हैं, ऑपरेट कर रहे हैं। तो एक तो कर रहे हैं स्टेट ओन्ड का मतलब है स्टेट गवर्नमेंट नहीं, क्या हो गया ये राउंड राउंड आने लग गया है, पता नहीं, देख लो आप, मैं मार्क नहीं हो पा रहा है ये। ठीक है, स्टेट ओन्ड का मतलब है इंडियन गवर्नमेंट का, सेंट्रल इंडियन गवर्नमेंट का, नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन जो पूरे भारत में बिजली सप्लाई करती है, एक तो उसके बीच में, दूसरा जो है solar energy corporation of India limited, ठीक है, solar energy corporation of India SECI के बीच में, एनटीपीसी और सेकी के बीच का ये ज्वाइंट प्रोजेक्ट है। सेकी जो है solar energy corporation of India, ये ministry of new and renewable energy, ministry of new and renewable energy की ब्रांच है, उसकी ऑर्गेनाइजेशन है। कहाँ गए मेरे वो पेन, नहीं दिख रहे, अरे उसमें कुछ और फैक्ट होगा, उसको दोबारा से पढ़ लेना, ठीक है, उसको दोबारा से पढ़ लेना। हाँ, फोन और पीसी दोनों में चला रखा है। अरे क्या हो गया इसको, ये मूव ऑन कैसे करूँ, स्लाइड नेट रिमोट से देखती हूँ, रुके रुके, हाँ चलो शुक्र है यहाँ से तो हो रहा है। ठीक है, चार स्टेजेस में बना है ये, चार स्टेजेस में बना है। कौन कौन सी चार स्टेजेस हैं देख लो एक बार। 65 मेगावाट, भाई वो मैं देख के बता सकती हूँ आपको, जो आप ये एमपी वाला बोल रहे हो, ठीक है, वो मैं देख के बता सकती हूँ आपको। हेलो रेखा, गुड इवनिंग, ठीक है, गुड इवनिंग। हाँ, कर्नाटका में भी है, वो पहले सबसे बड़ा था, अभी ये वाला है, हमारे वाला है अभी, ठीक है, अभी हमारे वाला है। Hello Farooq, good evening. Link share करते हो? हाँ लिंक शेयर कर दो, थैंक यू सो मच। हाँ पचास लोगों को लिंक शेयर कर दो, अरे वाह, थैंक यू सो मच। अभी पढ़ रही हूँ मैं आप लोगों को कमेंट्स, ठीक है। फारूक खान फ्यूचर एसडीएम, ये एमपी वाला कल क्लियर कर दूंगी, ठीक है, कल क्लियर कर दूंगी, ओके। हाँ चलो अब देखते हैं कितने फेजेस हैं। चार फेजेस हैं, कौन कौन से हैं? 65 मेगावाट, पैंसठ से याद कर लो, ठीक है। टोटल कैपेसिटी पे ज्यादा क्वेश्चन बनता है, 2245 मेगावाट, 65 मेगावाट, 65 के बाद दूसरे फेज में 65 को 10 से गुना कर दो, 650, यानी कि 680 मेगावाट। और तीसरे और चौथे में कुछ नहीं करना, तीसरा 1000 मेगावाट का है, चौथा 500 मेगावाट का है। अब कंफ्यूजन क्या होता है, हम लोग सोचेंगे तीसरा 500 का होगा और चौथा 1000 का, और वो हमें यहीं पे फंसाने वाले हैं, ठीक है। वो हमें सूरतगढ़ का अभी मुझे नहीं पता, सूरतगढ़ का देख के बता दूंगी भाई, ऐसे मुझे रिकॉल नहीं होगा एकदम से, ठीक है, ऐसे मुझे रिकॉल करने में दिक्कत आएगी। हाँ, मैं गलत बताना नहीं चाहती, गलत इन्फॉर्मेशन कन्वे नहीं करना चाहती किसी को, ठीक है, तो नेक्स्ट क्लास में बता दूंगी। हाँ समझ रहे हो। तो फेज वन में 65, दूसरे में 680, तीसरे के अंदर 1000, चौथे में 500 है। ये चौथा ध्यान रखना, फोर्थ वन याद रखना, इसको गड़बड़ मत कराना, इसको गड़बड़ मत कराना। क्लियर है सबको यहां तक? बताइए मुझे, क्लियर है सबको? और लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दो भाई। अब इसको चेंज कैसे करूं मैं, एक सेकंड देना मुझे आप लोग। हाँ ठीक है, क्लियर है सबको। आगे देखते हैं, वनस्थली विद्यापीठ। वनस्थली विद्यापीठ कौन से वाला? टोंक वाला, टोंक जिले वाला वनस्थली विद्यापीठ रेजिडेंशियल यूनिवर्सिटी है महिलाओं के लिए। ये क्यों न्यूज में आया? ये न्यूज में आया यूजीसी की NAAC, national accreditation, national assessment and accreditation council, इसकी हिंदी यहां से पढ़ लेना, ठीक है, राष्ट्रीय मूल्यांकन और प्रत्यायन परिषद, ठीक है, इसने इसको ए प्लस प्लस कैटेगरी में रखा है। कौन सी कैटेगरी में रखा है? इसको ए प्लस प्लस कैटेगरी में रखा है, ठीक है, ए प्लस प्लस। तो ये इतनी खास बात क्या है कि न्यूज में ही आ गया, क्योंकि ये राजस्थान की पहली यूनिवर्सिटी है जिसको एनएएसी द्वारा ए प्लस प्लस ये मिला है, रैंकिंग मिला है, स्कोर मिला है। इसको याद कैसे करोगे? एनएएसी में भी डबल ए है और यहाँ पे भी डबल प्लस ही ग्रेड मिला है इसको। तो स्टेट की पहली यूनिवर्सिटी मिली है जिसको हाईएस्ट ग्रेड मिला है ए डबल प्लस का, याद कर लोगे, टोंक में लोकेटेड है, ठीक है। कितने पैरामीटर पर इसको नापा गया? सात पैरामीटर पर, सेवन पैरामीटर पर, ठीक है, सेवन पैरामीटर पर, और इसने सातों के सातों में नब्बे परसेंट से ज्यादा स्कोर किया है, ठीक है, सातों के सातों में नब्बे परसेंट से ज्यादा स्कोर किया है, ठीक है। ये सब फेब का नहीं है, मैं ऐसे नहीं देख रही हूं कि अभी जनवरी, मैं आपको जनवरी से लेकर जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, ठीक है, ये छह महीने का कराने की मेरे प्लानिंग है कि ये सिक्स मंथ्स का करा दूं, ये फरवरी वाला ही चल रहा है, हाँ ठीक है, हाँ ऐसे मत देखना आप लोग, बस इन्हीं छह महीनों का होगा, ये चीज याद रखना, ठीक है, क्योंकि कई बार मैं मई जून के भी उठा सकती हूँ, वो जो इंटरेस्टिंग लगे वही वाले current affairs उठा लेते हैं, ठीक है। हाँ हेलो केशव, प्रणाम, कैसे हो? गॉड ब्लेस यू।
क्लियर है सबको? ठीक है, तो ये चीज़ हो गई। आई थिंक इतने तो बहुत है आज, और भी है। हाँ, तो आज हम इतना ही करेंगे। आई होप आपने क्लास को एंजॉय किया, लग तो रहा है मुझे सबने। प्लस का इनर सर्कल कम्युनिटी का पार्ट बने, आरएएस बैच को ज्वाइन करें, एसीएफ बैच को ज्वाइन करें, ठीक है। कुछ नहीं करना है, सिंपल RPSC Subscription लेना है आप सभी को। tarunalive मेरा referral code है, 10% डिस्काउंट के लिए इसको यूज करना है। क्लास कैसी लगी, क्लास कैसी लगी कमेंट्स में बताना जरूर है। मैं कमेंट्स पढ़ती हूँ, ठीक है, स्पेशली पढ़ती हूँ आप लोगों के, क्योंकि फीडबैक से और अच्छा काम करने का मोटिवेशन मिलता है, ठीक है। तो बताओगे सब लोग, नमस्ते मूलचंद, नमस्ते, ठीक है, ठीक है। कल मेवाड़ डायनेस्टी के एमसीक्यूज कराऊंगी, वो थोड़े से रह गए हैं, ठीक है, फिर वो पूरे ही हो जाएंगे ऑलमोस्ट, ठीक है। मेवाड़ डायनेस्टी के एमसीक्यूज करेंगे कल, क्लियर है, ठीक है। Hello Moolchand, good evening, good evening, ठीक है। अगर सेशन पसंद आया हो तो क्या करना है, लाइक सब्सक्राइब शेयर तो करना ही है, 50 करवा दो इसको। नहीं नहीं, इसके नोट्स नहीं बनाने, पीडीएफ दूंगी, जिस नोट्स बना सकते हो कीवर्ड वाले, छोटे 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 छोटे, जरूरत नहीं है अभी नलिनी मत बनाना आप तो, ठीक है, अभी जरूरत नहीं है, पीडीएफ में दे दूंगी सबको स्पेशल क्लास में, आपके लिए ही है ये पीडीएफ। मैंने क्या करना है इस पीडीएफ का। <laughs> एक तो मेरी ये स्लाइड्स आज गड़बड़ हो गई है कुछ ना कुछ। हाँ, तो प्लस को ज्वाइन करो टू लीड द वर्ल्ड, ठीक है। मेरे पास जो बैच स्टूडेंट्स थे, 3 बच्चों का हमारा मेंस निकला है, लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दो और इंजॉय करके पढ़ो, स्ट्रेस में मत पढ़ो, इंजॉय करके पढ़ो, ठीक है। सोशल मीडिया का टाइम फिक्स कर लो कि एक ही घंटा व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, फलान ढिमका सब कुछ देखना है, सारा दिन नहीं देखना है, सारा दिन पढ़ाई करो, 1 घंटा पढ़ाई करो, 10 मिनट 15 मिनट का ब्रेक लो, फिर 1 घंटा पढ़ाई करो, फिर 15 मिनट का ब्रेक लो, ठीक है। Good evening everyone, good night, take care. Good night बोल रहे हो, चली जाऊं मैं यहाँ से? हो गया है कंप्लीट, हाँ चले, हाँ। और मेरा कांटेक्ट नंबर ले लो, कांटेक्ट नंबर ले लो जिसको चाहिए, ठीक है। ये मेरा फेसबुक पेज है, यहाँ पे फॉलो कर लो, और ये मेरा कांटेक्ट नंबर है, कोई बात पूछनी हो प्लस से रिलेटेड आप मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। एग्जाम कब तक हो जाएगा मुझे कुछ नहीं पता, 20 सितंबर डेट है, उसी के अकॉर्डिंग तैयारी कर लो अपनी, उसी के अकॉर्डिंग तैयारी कर लो। हाँ, फर्स्ट अटेम्प्ट में कर सकते हो, कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो। Thank you so much, take care, और सबको मेरी घनी घनी राम राम, ठीक है, एंजॉय करो, thank you, bye bye, take care, bye Lavina, Kittu, Nalini, bye bye.